हाय फ्रेंड्स, NDR channel में आप सभी को स्वागत और अभिनंदन है। आज की इस video में हम नए टॉपिक्स पर ध्यान देने वाले हैं। जैसा कि पिछले video में वर्ग के बारे में पढ़ाया गया, सिखाया गया और ट्रिक भी बताया गया। इस video में हम वर्गमूल के कंसेप्ट क्लियर करने वाले हैं कि वर्गमूल जो है कैसे किसी संख्या का हम फाइंड कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी नहीं आता हो वर्गमूल का तो ये video ज़रूर देखें। जैसे मैंने इस स्क्रीन पर रख लिख रखा है कि वर्गमूल, square root इंग्लिश में इसको बोलते हैं, और कंसेप्ट का मतलब हुआ कि इसका क्लियर जो है, इसका रूल्स क्या है कि कैसे हम लोग किस संख्या का वर्गमूल ज्ञात करेंगे। जैसे किसी भी संख्या का वर्गमूल अगर कहा जाए तो उसका मतलब क्या है ये जानना हमको ज़रूरी है। इसके लिए हम नेक्स्ट पेज पर आते हैं और देखते हैं यहाँ पर वर्गमूल की परिभाषा। ठीक है, वर्गमूल की परिभाषा ये है कि वर्ग की विपरीत प्रक्रिया को वर्गमूल कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर लिख रखा हूँ कि यदि पाँच का वर्ग पच्चीस है, पिछले video में आप लोग पढ़े हैं वर्ग, तो 25 का वर्गमूल 5 होना चाहिए। यानी कि 5 का वर्ग अगर 25 है तो 25 का वर्गमूल 5 होगा। यही इसका कंसेप्ट है कि वर्गमूल है क्या। वर्ग की विपरीत प्रक्रिया का नाम है वर्गमूल। ठीक है, जैसे 6 का वर्ग अगर किया जाए तो 36 आएगा, तो 36 का अगर वर्गमूल किया जाए या कोई पूछे कि 36 का वर्गमूल, तो आपको 6 बोलना पड़ेगा। ठीक है, तो अब हम जो है वर्गमूल के बारे में और भी जानेंगे कि वर्गमूल को प्रदर्शित कैसे करते हैं। जैसे ए का वर्गमूल है तो हम लोग कैसे इसको रिप्रेजेंट करेंगे, रूट में ए। और देखिए जब भी रूट ए हम लोग लिखते हैं तो इसमें करणी का घात दो छुपा होता है जिसको कभी लिखा नहीं जाता है। ठीक है, तो इसको अगर हम घातांक के रूप में लिखना चाहें, जैसे रूट ए का वैल्यू अगर दूसरे फॉर्म में हम प्रदर्शित करना चाहें तो इसको लिख सकते हैं ए के पावर वन बाई टू। यानी कि अगर किसी संख्या पर लिखा है अगर वन बाई टू पावर, तो आपको समझ आना चाहिए कि छत्तीस का वर्गमूल पूछा जा रहा है। ठीक है, तो वर्गमूल को प्रदर्शित करने के दो तरीके आपके पास है, या तो उस संख्या को रूट के अंदर लिखिए या उस संख्या के ऊपर वन बाई टू लिखिए। ठीक है, अब सवाल आता है कि वर्गमूल ज्ञात कैसे करेंगे, जो कि हम लोगों का मेन टॉपिक है कि वर्गमूल ज्ञात करना। ठीक है, तो वर्गमूल ज्ञात करने की विधियाँ पर हम ध्यान देंगे कि वर्गमूल ज्ञात करने की कितनी विधियाँ होती है। तो यहाँ पर वर्गमूल ज्ञात करने की तीन विधियों का डिस्कस किया गया है, जिसमें पहला है भाग विधि, दूसरा है गुणनखंड विधि और तीसरा है आपका अंदाज विधि। ठीक है, तो भाग विधि को तो सब लोग जानते हैं, स्कूल में पढ़ाया जाता है, सब लोग पढ़े हैं। गुणनखंड विधि को भी क्लास में आप किए होंगे, देखे होंगे। लेकिन ये अंदाज विधि जो स्टूडेंट केवल क्लास की है स्कूल में, वो कंपटीशन की तैयारी नहीं की है, वो इसको नहीं जानते हैं। तो इस विधि को हम कंपटीशन के लिए अप्लाई करते हैं, कंपटीशन में क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए, स्पीड बनाने के लिए करते हैं। तो ये तीन विधियां आपको सीखना होगा, भाग विधि, गुणनखंड विधि और अंदाज विधि। तो आइए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं हम भाग विधि को सीखने के लिए। जैसे यहाँ पर कह रहा है कि भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर लिखा है बयालीस बयालीस हज़ार पच्चीस, बयालीस हज़ार पच्चीस का वर्गमूल कितना होगा हमें नहीं पता है कितना होगा, आपको भी नहीं पता है। तो हम लोग पता कैसे करेंगे कि इसका वर्गमूल कितना होगा। तो भाग विधि से कैसे वर्गमूल ज्ञात करते हैं, आइए हम लोग नेक्स्ट पेज पर देखते हैं। भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे कि सबसे पहले चालीस हज़ार पच्चीस को ऐसे लिखेंगे। बयालीस हज़ार पच्चीस का वर्गमूल ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस तरह का स्ट्रक्चर बनाएंगे यहाँ पर इस तरह से, और जोड़ा लगाएंगे इधर राइट से लेफ्ट की ओर। राइट से लेफ्ट की ओर जोड़ा आप लगाएंगे तो इस तरह का जोड़ा लगेगा, जैसे 25 पर जोड़ा लग गया, फिर 20 पर लग गया और 4 यहाँ सिंगल बच गया। अब फिर सोचिए कि कौन सा अंक मैं लूँ कि उसका स्क्वायर करने पर चार या चार से कम आ जाए। तो हम देख रहे हैं कि दो का स्क्वायर चार होता है, तो दो मैंने चूज किया तो इसको तीन बार जगह लिखना पड़ेगा, एक ऊपर लिखना पड़ेगा, एक नीचे लिखना पड़ेगा। अब इसमें मल्टीप्लाई करके लिखेंगे, दो दूनी के चार, चार के नीचे चार लिख के यहाँ घटाएंगे तो यह कट जाएगा और ये जोड़ा जाता है, ये दोनों नंबरों को जोड़कर नीचे लिख दिया जाता है चार। अब ऊपर से उतरेगा ये बीस, तो ये बीस हो गया और ये चार है, लेकिन इसको चालीस समझना है क्योंकि क्योंकि जब हम चार लिखते हैं कहीं तो उसके आगे मान कर चलते हैं कोई अंक उतारने वाले हैं यहाँ पर, तो ये चालीस की कल्पना करेंगे इसकी, ठीक है कि ये चालीस है, तो चालीस से बीस में तो भाग ही नहीं जाएगा, तब हम एक और जोड़ा उतारेंगे। और जब दो जोड़ा नंबर उतारी जाती है तो एक जीरो यहाँ पर और एक जीरो ऊपर बढ़ाना पड़ता है। अब देखिए ये है आपका दो हज़ार, ये है आपका दो हज़ार, ये बन गया। फिर इसके आगे अंक की कल्पना करेंगे तो ये समझ लीजिए कि ये चार सौ है, तो चार सौ से दो हज़ार में पाँच बार भाग जा सकता है, इसलिए अंक यहाँ चूज करेंगे फाइव, तो फाइव एक ऊपर लिखेंगे और एक नीचे लिखेंगे, फिर गुणा करके इसमें नीचे लिख के यहाँ पर करेंगे हल तो आप देख सकते हैं ये कट करके ये जो है कैंसिल हो गया और आपका जो है पूरी अंक ख़त्म हो चुके हैं, समाप्त हो चुके हैं। इसलिए जो ये ऊपर चीज़ आया है वो है बयालीस हज़ार पच्चीस का वर्गमूल, यानी अंडर रूट बयालीस जीरो पच्चीस का मान आपका आ गया दो सौ पाँच। इससे ये सिद्ध हो रहा है कि दो सौ पाँच का अगर वर्ग किया जाए तो बयालीस हज़ार पच्चीस प्राप्त होगा। ठीक है, तो भाग विधि आपको समझ में आ गया होगा। अब जो है इसमें चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक जो था गुणनखंड विधि। तो गुणनखंड विधि से वर्गमूल कैसे ज्ञात करेंगे? गुणनखंड विधि से वर्गमूल ज्ञात करने के लिए आपको जो है यहाँ पर बहुत ही आसान ये रूल है, कोई भी व्यक्ति इसको आसानी से कर सकता है, वो भाग विधि में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। ठीक है, तो 128 का वर्गमूल अगर हमें फाइंड करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अंडर रूट 128 का अंडर रूट इस तरह लिखेंगे, अंडर रूट 128 और 128 का इस तरह से फैक्टराइजेशन करेंगे। तो 128 का फैक्टराइजेशन आप कहीं भी कर सकते हैं, इस तरह से लिख करके आप कर सकते हैं, इस तरह से आप करते हैं आप लोग, जैसे दो छक्के बारह, दो चौके आठ, फिर दो से बत्तीस, ऐसे करते हैं ना। तो ऐसे करेंगे तो देखिए दो चौंसठ, दो बत्तीस, दो, दो लिखने से आधा हो जाता है कोई, सोलह, दो आठ, दो चार, दो दो, देखिए मैंने फैक्टराइजेशन जबानी कर लिया। ठीक है, अब जो है इसमें दो छुपा है ये बताता है, जैसे आपको बताया गया कि इसमें दो छुपा होता है, वो ये बताता है कि दो का जोड़ा लगाओगे तो एक बाहर निकलेगा, फिर ये दो का जोड़ा लगाओगे तो एक और बाहर निकलेगा, फिर एक दो का जोड़ा लगाओगे तो एक दो बाहर निकलेगा। चूँकि इसका जोड़ा नहीं लग रहा है इसलिए उसी में बंद रहेगा। आपका आंसर आ गया दो दूनी के चार दूनी आठ रूट टू। ठीक है, तो इस प्रकार से आप इसे संख्याओं के वर्गमूल जो है, वर्गमूल निकालने की गुणनखंड विधि को समझ सकते हैं। तो गुणनखंड विधि आप लोग समझ गए होंगे, आपने भाग विधि भी समझ गया कि भाग विधि कैसे करते हैं। अब वो सिंपल मैंने क्वेश्चन बताया है, अगर कोई क्वेश्चन दशमलव में आ रही है, बड़ी क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। फिलहाल वर्ग और वर्ग वर्गमूल का जो एक कंसेप्ट है वो आपको क्लियर आया या नहीं ज़रूर बताइएगा कमेंट में। एक बार मैं रिवाइज भी कर दे रहा हूँ कि वर्ग की विपरीत प्रक्रिया का नाम वर्गमूल है, वर्ग की विपरीत प्रक्रिया का नाम वर्गमूल है। और वर्गमूल ज्ञात करने की तीन विधियां हैं, एक है भाग विधि, दूसरा है गुणनखंड विधि, तीसरा अंदाज विधि। तो अंदाज विधि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।